दोस्तों, अगर आप भी Hardik Pandya को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाड़ी और कप्तान मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारतीय टीम के सबसे खतरनाक ऑलराउंडर खिलाड़ी और भारत को टी ट्वेंटी विश्व कप में चैंपियन बनाने वाले Hardik Pandya के निजी जीवन का सरदर्द सोशल मीडिया पर काफी गरमाया हुआ है। जहां Hardik Pandya की धर्मपत्नी नताशा से उनका हालिया में तलाक हुआ, तो वहीं Hardik Pandya का बॉलीवुड एक्ट्रेस Ananya Pandey से रिश्ते को लेकर खबरें सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोर रही हैं। लेकिन तलाक के बाद अब पहली बार इस रिश्ते को लेकर Hardik Pandya ने अपनी चुप्पी तोड़ी है और रिश्ते वाले इन खबरों का भी जिक्र किया। तो चलिए बताते हैं Hardik Pandya ने अपने बयान में क्या कहा। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, Hardik Pandya को दूसरी शादी करनी चाहिए या नहीं, कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, इन दिनों खबरों के बाजार में Hardik Pandya का नाम टॉप पर बना हुआ है। हार्दिक ने अपनी वाइफ नताशा से अलग होने का ऐलान कर दिया है। अभी हफ्ते भर भी नहीं बीते कि बॉलीवुड की एक्ट्रेस के साथ Hardik Pandya के नजदीकियों के चर्चे होने लगे। इतना ही नहीं, Hardik Pandya ने इंस्टाग्राम पर खूबसूरत एक्ट्रेस को फॉलो कर इस चर्चा को और हवा दे दी। इसके बाद तो सोशल मीडिया में यह खबर तेजी से फैल रही है और दोनों के रिश्ते को लेकर अफवाहों का बाजार गर्म हो गया है। हर किसी के मन में सवाल उठने लगा है। लेकिन आपको एक चीज तो पता ही होगा कि पिछले हफ्ते भारत के सबसे अमीर आदमी और सबसे बड़े उद्योगपति मुकेश अंबानी के बेटे अनंत अंबानी की शादी हुई और उस शादी में बॉलीवुड की बड़ी-बड़ी हस्तियां शामिल हुई, जिसमें Hardik Pandya को भी इनवाइट किया गया था और वो भी इस इवेंट में काफी अलग अंदाज में पहुंचे थे, जहां पर बॉलीवुड से लेकर पूरे क्रिकेट जगत में खूब ठुमके लगाए। इस दरमियान Hardik Pandya को भी अनंत और राधिका मर्चेंट की शादी में डांस करते देखा गया। Hardik Pandya इस इवेंट को काफी एंजॉय किए। आपको बता दें, इस इवेंट में Hardik Pandya की मुलाकात बॉलीवुड की सबसे खूबसूरत अभिनेत्रियों में से एक, वो कोई और नहीं बल्कि Ananya Pandey से हुई, जहां दोनों ने एक साथ मिलकर काफी ठुमके लगाए और इन दोनों की डांस करने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। हालांकि इस वीडियो को देखकर लोगों में ये भी चर्चा हुई कि दोनों में क्या कुछ चल रहा है, लेकिन अभी जो वीडियो इंटरनेट पर बवाल मचा रहा है उसमें देखा जा सकता है कि Hardik Pandya और अनन्या डांस तो कर ही रहे हैं, लेकिन इसी बीच वो Ananya Pandey के काफी करीब हैं। दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डालकर अपनी मस्ती में डांस कर रहे हैं और इस वीडियो पर लोगों के तरह-तरह के कमेंट आए हैं। हालांकि इस रिश्ते को लेकर अब Hardik Pandya की तरफ से रिएक्शन सामने आया है और उन्होंने बयान देते हुए अपने और Ananya Pandey के रिश्ते पर खुलासा किया, जिसे सुनकर हर कोई हक्का बक्का रह गया और हार्दिक का वो बयान सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल भी हो रहा है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं Hardik Pandya ने Ananya Pandey के साथ रिश्ते पर क्या कुछ कहा। Hardik Pandya ने अनन्या के साथ रिश्ते पर खुलासा करते हुए बताया कि मेरे जीवन में इस साल कई बड़ी मुसीबतें आई, लेकिन मैंने डट कर सामना किया और अपने आप को प्रूफ किया कि हम इतने कमजोर नहीं हैं। नताशा के साथ मेरा रिश्ता काफी समय से अच्छा नहीं चल रहा था, जिसके बाद हम दोनों ने अलग होने का डिसीजन लिया।
इसके बाद मैं काफी अकेला हो गया था, मुझे नए दोस्तों की जरूरत थी। उस समय मुझे अनन्या मिली, वो काफी फन और लविंग पर्सन है। अगर रह गई बात Ananya Pandey के साथ चल रहे मेरे रिश्ते की अफवाहों पर, तो अभी हम दोनों के बीच वैसा कुछ भी नहीं है। हम दोनों अनंत और राधिका की शादी में मिले, एक साथ डांस किया, मेरी वाइब उनके साथ मैच की, हम दोनों ने काफी टाइम बिताया, काफी मस्ती किया, डांस किया। अगर हम दोनों के बीच वैसा कुछ होता तो हम जरूर अपने फैंस को बताते, लेकिन मैं अपनी लाइफ में आगे और जल्दीबाजी नहीं करना चाहता, सोच समझ कर डिसीजन लूंगा। इतना ही नहीं, उन्होंने आगे कहा, आप सभी को पता है अनन्या कैसी लड़की है, हम दोनों एक दूसरे को काफी टाइम से जानते हैं, हम दोनों की दोस्ती काफी पुरानी है, तो आप अफवाहों पर नजर ना डालें, अगर कुछ आगे होता है तो हम आपको जरूर बताएंगे। तो दोस्तों, देखा आपने किस तरीके से Hardik Pandya ने अपने और Ananya Pandey के साथ रिश्ते पर खुलासा करते हुए हर किसी को चौंका दिया। लेकिन आपको क्या लगता है, Hardik Pandya को अनन्या के साथ शादी करनी चाहिए या नहीं? कमेंट में जरूर बताइए। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद। दोस्तों, भारतीय महिला टीम के सेमीफाइनल में पहुंचने के बाद पाकिस्तान के दिग्गजों ने दिया बड़ा बयान, कह दिया कुछ ऐसा जिसे सुनकर आप भी रह जाएंगे हैरान। जी हां दोस्तों, भारतीय टीम को नेपाल के खिलाफ मैच में शानदार जीत दर्ज करने के साथ सेमीफाइनल में पहुंचने का मौका मिला है। इसके बाद पाकिस्तान के दिग्गजों का बयान सामने आया। इस दौरान वसीम अकरम, शाहिद अफरीदी से लेकर शोएब अख्तर, इंजमामुल हक ने एक ऐसा बयान भारतीय महिला खिलाड़ियों को लेकर दिया है जिसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। तो आखिरकार भारतीय महिला टीम के चैंपियन बनने के बाद पाकिस्तान के दिग्गजों ने क्या कहा ये तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है स्मृति मंधाना और हरमनप्रीत कौर में कौन महान खिलाड़ी है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, एक तरफ भारतीय पुरुष टीम श्रीलंका के खिलाफ सीरीज खेलने के लिए तैयार है, तो दूसरी तरफ से भारतीय महिला टीम एशिया कप का टूर्नामेंट खेल रही है। इस बीच भारतीय महिला टीम का शानदार प्रदर्शन देखने को मिला, जहां पर भारतीय महिला टीम ने सबसे पहले पाकिस्तान की टीम को सात विकेट से हराया और अब नेपाल की टीम को हराते हुए सेमीफाइनल के अंदर जगह पक्की कर ली। ऐसे में अब भारतीय महिला टीम सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है। तो वहीं अब भारतीय महिला टीम के सेमीफाइनल में पहुंचने पर पाकिस्तान के तमाम दिग्गज दंग रह गए और उन्होंने भारतीय टीम की तारीफ करने के साथ धमकाते हुए एक भड़काऊ बयान दिया है, जिसमें वसीम अकरम ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय महिला टीम को सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए हार्दिक बधाई। भारतीय महिला टीम ने पाकिस्तान और दुबई की टीम को हराने के बाद अब नेपाल की टीम को हराते हुए सेमीफाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली है, जो साफ तौर पर दर्शाता है कि भारतीय महिला टीम का सामना करना इस समय किसी भी टीम के लिए आसान काम नहीं है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय महिला टीम के पास में काफी ज्यादा बेहतर खिलाड़ी मौजूद हैं, जो अपने तूफानी प्रदर्शन के जरिए विरोधी टीम को आसानी से परेशान कर सकते हैं। और ऐसे में अब भारतीय महिला टीम के सेमीफाइनल में पहुंचने के बाद मुझे लगता है कि भारतीय टीम को हमारी टीम फाइनल में बुरी तरीके से हरा के बदला लेगी। तो वहीं इंजमामुल हक ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय महिला टीम नेपाल की टीम को हराने के बाद सेमीफाइनल में पहुंच चुकी है, जिसको देखने के बाद मैं काफी ज्यादा खुश हूं, क्योंकि भारतीय महिला टीम ने वास्तव में काफी ज्यादा अच्छा प्रदर्शन करते हुए सभी को प्रभावित किया।
जो स्पष्ट करता है कि भारतीय महिला टीम के पास में सेमीफाइनल खेलने की बड़ी काबिलियत मौजूद है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय महिला टीम ने काफी ज्यादा अच्छा प्रदर्शन कर सभी को प्रभावित किया, लेकिन अब हमारी टीम भी सेमीफाइनल खेलने वाली है और अब हमारी टीम फाइनल में पहुंचकर भारतीय टीम के खिलाफ फाइनल में अच्छा प्रदर्शन करेगी और भारत को हराकर अपना बदला लेकर चैंपियन भी बनेगी। तो वहीं शाहिद अफरीदी ने कहा कि भारतीय टीम नेपाल की टीम को हराने के बाद सेमीफाइनल में पहुंच गई। हालांकि भारतीय टीम के पास में काफी ज्यादा टैलेंट मौजूद है। दूसरी तरफ से नेपाल की टीम ने भारत को परेशान करने का प्रयास तो किया, लेकिन इस मैच के अंदर एक भी ओवर के अंदर नेपाल की टीम भारत के ऊपर शिकंजा कसती नजर नहीं दिखाई दी, बल्कि नेपाल की टीम के हाथ में कभी भी मैच नहीं आया था। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम इस मैच को अच्छे तरीके से जीत गई है और सेमीफाइनल में पहुंच गई है। ऐसे में मुझे उम्मीद है कि भारतीय टीम फाइनल में पहुंचेगी तो वही हमारी टीम सेमीफाइनल में जीत दर्ज करते हुए फाइनल में पहुंचेगी और भारतीय टीम से अपना बदला भी ले सकती है। तो वहीं शोएब अख्तर ने कहा कि भारतीय टीम को नेपाल की टीम के खिलाफ शानदार जीत मिल गई है, जिसके चलते भारतीय टीम सेमीफाइनल में पहुंच गई है। मुझे लगता है कि भारतीय टीम के पास में जिस तरीके की काबिलियत मौजूद है उसके चलते वो फाइनल को भी जरूर खेलेगी। और इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय महिला टीम के पास में काफी ज्यादा बेहतरीन खिलाड़ी मौजूद हैं। मुझे ऐसा लगता है कि ये टीम फाइनल में खेलेगी और हमारी टीम भी फाइनल में सेमीफाइनल को जीत कर पहुंच जाएगी और वहां पर भारत और पाकिस्तान के बीच एक रोमांचक मैच देखने को मिलेगा। और इस मैच में हमारी पाकिस्तान की टीम भारतीय टीम को बुरी तरीके से हराकर लीग स्टेज में मिली हार का बदला भी अब जरूर लेगी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है इस मैच में भारतीय टीम के जीत के असली जिम्मेदार कौन है? कमेंट में जरूर बताइए। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद। दोस्तों, श्रीलंका के खिलाफ पहले ही टी ट्वेंटी मैच में उनकी धरती पर भारतीय खिलाड़ियों ने ऐसा तांडव मचाया कि पूरे क्रिकेट जगत के रोंगटे खड़े हो गए। यशस्वी जायसवाल और shubmanGill ने मिलकर श्रीलंका गेंदबाजों को ऐसा धोया, पूरी दुनिया में हाहाकार मचा दिया। तो आखिर कैसे इन दोनों युवा सुपरस्टार खिलाड़ियों के सामने थर थर कांपती नजर आई श्रीलंका की टीम? किस खिलाड़ी ने ठोके सबसे अधिक छक्के, किसने बनाए कितने रन, कैसे जायसवाल और shubmanGill ने मिलकर तोड़ दिया बड़े बड़े दिग्गजों का रिकॉर्ड। इन बल्लेबाजों की तूफानी पारी हम आपको जरूर दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है जायसवाल और shubmanGill में कौन सबसे खतरनाक बल्लेबाज है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, श्रीलंका सीरीज के लिए भारतीय टीम वहां पहुंच चुकी है जहां पर टीम इंडिया को तीन टी ट्वेंटी मुकाबला खेलने हैं। पहला टी ट्वेंटी मैच के लिए दोनों टीमें पूरी तरीके से तैयार हैं और मुकाबला खेलने के लिए मैदान पर उतरी। कप्तान सूर्य कुमार यादव ने टॉस जीता और पहले श्रीलंका को बल्लेबाजी के लिए आमंत्रित किया और खुद गेंदबाजी करने का फैसला किया। लेकिन कप्तान सूर्य कुमार यादव के लिए यह फैसला अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मारने जैसा साबित हुआ, क्योंकि श्रीलंका के बल्लेबाजों ने भारतीय टीम के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाते हुए टीम के सामने बीस ओवर में दो सौ रनों का पहाड़ जैसा लक्ष्य खड़ा कर दिया। श्रीलंका की तरफ से कुशल मेंडिस ने साठ रनों की पारी खेली, तो वहीं दिनेश चंडीमल ने बहत्तर रन बनाए थे और अपनी टीम को यहां तक पहुंचाया।
और भारत के सामने कभी ना हासिल कर पाने वाला लक्ष्य खड़ा कर दिया। ये लक्ष्य देखकर भारतीय फैंस काफी निराश थे क्योंकि ये लक्ष्य काफी बड़ा था, लेकिन इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम इंडिया ओपनिंग करने मैदान पर आए यशस्वी जायसवाल और shubmanGill दोनों युवा ओपनर बल्लेबाजों के कंधों पर टीम की पूरी जिम्मेदारी थी। इन दोनों बल्लेबाजों ने भारतीय टीम को बेहतरीन अंदाज में शुरुआत दिलाई। पहले ही ओवर से अटैकिंग बल्लेबाजी करना शुरू कर दिया। मथिशा पथिराना के ओवर में चौदह रन बटोर लिए। वहीं shubmanGill का भी बल्ला रुकने का नाम नहीं ले रहा था। भारतीय टीम का स्कोर रॉकेट की रफ्तार से आगे बढ़ रहा था। हसरंगा के ओवर में इन दोनों बल्लेबाजों ने बीस रन बटोर लिए और इन दोनों बल्लेबाजों की बैटिंग देखकर भारतीय खेमा भी खुशी से झूम रहा था। जायसवाल प्रचंड रूप में नजर आ रहे थे। दुनिथ वेलालागे के ओवर में जायसवाल ने एक नहीं, दो नहीं बल्कि लगातार तीन छक्के जड़कर टीम इंडिया को पावर प्ले के छह ओवर में ही पचास रनों के पार पहुंचा दिया। दोनों खिलाड़ियों के बीच अर्धशतकीय साझेदारी भी हो चुकी थी। उसके बावजूद दोनों खिलाड़ियों का बल्ला रुकने का नाम नहीं ले रहा था। जायसवाल तो हर गेंदबाजों की कुटाई कर रहे थे।